हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कल के दिन कौन से ऐसे स्टॉक रहेंगे जिसके ऊपर आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हो, राइट। तो फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने कहा, जो स्टॉक मैं बताने वाला हूँ, कुछ स्टॉक ऐसे रहेंगे जहाँ पे ऊपर जाने के चांसेस रहेंगे, मतलब रैली के चांसेस है। उसी के साथ साथ कुछ स्टॉक्स ऐसे रहेंगे जहाँ पे बुरी खबर हम लोगों को देखने को मिल सकती है, मतलब स्टॉक में प्रेशर कंटिन्यू भी यहाँ पे रह सकता है। सो, हर एक स्टॉक के लिए इवेंट अलग-अलग हो सकता है, तो स्टॉक वाइज इवेंट में आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो कौन से स्टॉक है उसी की लिस्ट आपके सामने यहाँ पे पेश करने वाला हूँ। तो फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके जरूर रख लेना। दोस्तों सबसे पहले हम लोगों का जो फोकस रहेगा वो रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर ही रहेगा, क्योंकि आप सभी लोगों ने अभी-अभी न्यूज़ भी देखी थी, मैंने पूरा एक डिटेल वीडियो भी बनाया, राइट। इनके पक्ष में हम लोग को एक अच्छा खासा फैसला देखने को मिला है। एंड फ्यूचर रिटेल की बात करें तो अगेन यहाँ पे upper circuit and lower circuit में ये स्टॉक हम लोग को यूजुअली चलते हुए देखने को मिलता है जब बड़ी न्यूज़ आती है। तो वापस हम लोग कह सकते हैं इसके लिए अच्छी न्यूज़ है, अपर सर्किट के चांसेस वापस बढ़ चुके हैं। बट रिटेल इन्वेस्टर ने याद रखना चाहिए कि अगर आप लोगों को दोनों में से किसी एक को चुनना है, रिलायंस वर्सेस फ्यूचर रिटेल, तो इससे पहले मैं बता चुका हूँ रिलायंस में आपके ग्रोथ के चांसेस ज़्यादा है, प्राइस छोटा है, इसलिए फ्यूचर रिटेल में जाओगे तो ऑलरेडी बहुत सारे लोग डेढ़ सौ में फंसे हुए, सो उस कैटेगरी में मत जाना। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो अभी अभी मैंने वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने बताया कि डीएलएफ के ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। एंड जितने भी दिल्ली से जुड़ी हुई प्रॉपर्टीज़ है, स्टॉक्स है, बिल्डर्स है, वो सारे स्टॉक्स आप लोगों के रडार पे ज़रूर यहाँ पे कल के दिन के लिए भी यहाँ पे फिक्स ज़रूर होने चाहिए, राइट। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, ये देखिए ये बहुत लंबी लिस्ट है, ये क्या है, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि जितने भी ये पीएसयू स्टॉक्स है उनके ऊपर आप लोगों का फोकस ज़रूर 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 यहाँ पे रहना चाहिए, क्योंकि सरकार डाइवेस्टमेंट से रिलेटेड यहाँ पे अलग-अलग न्यूज़ सामने लेके आ सकती है, जो कि आज के दिन भी हम लोग को देखने को मिला है। सो ये सारे लिस्ट आप देखोगे तो एक पीएसयू की बात नहीं कर रहा हूँ, जितने भी ये पीएसयू है उसमें सरकार यहाँ पे डाइवेस्टमेंट का कभी भी अच्छा न्यूज़ लेके आ सकती है, तो इनके ऊपर भी आप लोगों का फोकस ज़रूर बने रहना चाहिए। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें फार्मा सेक्टर से जुड़ा हुआ एक बहुत बड़ा शेयर अबाउट इंडिया, यस दोस्तों अबाउट इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो इसके ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। देखा जाए तो ये स्टॉक ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है। अगर मैं आपको इसका, अ, एक साल का भी चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो इतना बिल्कुल भी मतलब फ्लैट ही इसमें परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिला है। यहाँ से शुरुआत, यहाँ से एंड आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्लैट नज़र यहाँ पे आ रहा है। सो कल कंपनी के नंबर्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले, तो इसके ऊपर भी आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। देन अदानी पोर्ट, यस दोस्तों अदानी पोर्ट के ऊपर आप लोगों का फोकस भी यहाँ पे ज़रूर रहना चाहिए। अदानी के भी स्टॉक्स कैसे पता है दोस्तों कब यहाँ पे रैली आ जाए ना, एंड वहाँ की रैली रहती ना तूफानी रैली रहती है, राइट। सो इसलिए अदानी के स्टॉक्स भी ना कोई भी इवेंट से पहले बहुत ज़्यादा मशहूर हो जाते हैं, रडार पे ज़रूर रहते हैं। अगर बहुत ही अच्छे खासे नंबर्स आ जाते हैं तो अदानी पोर्ट में भी अगर हम लोग बात करें अच्छी खासी तेज़ी जो बन रही है वो भी हम लोग को कंटिन्यू रहते हुए देखने को मिल सकती है। सो ये दोनों स्टॉक रिजल्ट से रिलेटेड फेमस रहेंगे। देन एक्सो नोबेल, आप सब लोगों को पता है दुनिया का अगर टॉप फाइव पेंट के स्टॉक्स निकालोगे ना उसमें ये कंपनी आती है एक्सोनोबिल। इंडिया की बात अलग है क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन अलग रहता है, राइट। सो एक्सोनोबिल की बात करें तो ये भी अगर देखा जाए तो इसका चार्ट पैटर्न देखो कि अप ट्रेंड में है, बट वॉलेटिलिटी देख लेना, राइट। बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है, ये लंबे चार्ट पैटर्न में शायद से आप लोग महसूस नहीं कर पा रहे हो, बट बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल में पाँच साल का चार्ट पैटर्न, हाँ ठीक है, ये देख सकते हो। अप ट्रेंड में ज़रूर है, बट अप्स एंड डाउन्स देख लेना कि कितनी भयंकर यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो यही कहना चाहूँगा, कल ये भी एक मिड कैप वाला स्टॉक जो कि अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स यहाँ पे पेश करने वाला है, सो ज़रूर इसके ऊपर फोकस आप लोगों ने बना के रखना चाहिए। Then M G L, ये दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक है, आप सब लोगों को पता है, गैस सेक्टर से जुड़ा हुआ डेट फ्री कंपनी है, राइट। ग्यारह सौ के आसपास यहाँ पे चलते हुए देखने को मिल रही है। मार्केट में ऑलरेडी आग लगी हुई है, अगर इस कंपनी ने अच्छे नंबर दिखाए तो अच्छी खासी तेज़ी हम लोग को और भी यहाँ पे देखने को मिल सकती है। स्टॉक की बात करें तो ज़्यादा लंबा चार्ट पैटर्न नहीं मिलेगा हम लोग को। 2016 से ये कंपनी पाँच सौ रुपये से देखते हुए अभी लगभग तीन चार से पाँच साल में डबल होते हुए देखने को मिल चुकी है। सो कंपनी है बहुत ही बढ़िया, ये भी मिड कैप का स्टॉक है, सो इसके ऊपर भी कल आपका फोकस ज़रूर रहना चाहिए। देन मुथूट फाइनेंस, यस दोस्तों लार्ज कैप कंपनी की बात करूँ, गोल्ड सेक्टर से जुड़ा हुआ हाथी है कोई तो वो मुथूट फाइनेंस है। पर दोस्तों मैं इससे पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ, देखिए कुछ ऐसे स्टॉक रहते ना जिसमें क्वालिटी इतनी बढ़िया होती है ना कि आप उनके नंबर्स अच्छे रहे या फिर बुरे रहे, मार्केट को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। फ़र्क नहीं पड़ता है मतलब ये, ये इंट-, गलत इंटरप्रेट मत करना कि नंबर ख़राब है मतलब कुछ नहीं होगा, ऐसी बात नहीं है। जो बड़े स्टॉक्स रहते हैं ना, एक दो नंबर ख़राब आ गए ना तो मार्केट इतना नेगेटिवली रिएक्ट नहीं करता है, मार्केट उनको मौका ज़रूर देता है। अभी कोई बड़ा स्टॉक पकड़ लेना, फॉर एग्जाम्पल एच यू एल पकड़ लो, एच यू एल के नंबर्स अगर ख़राब आ गए, उसके बाद वापस ख़राब आ गए, उसके बाद वापस, स्टिल वो स्टॉक आपको टॉप पे ही इर्द गिर्द उसी के आसपास देखने को मिलेगा, क्योंकि ये कंपनी बहुत ही बड़े कंपनियां रहती है, राइट। तो मुथूट फाइनेंस भी यही कहना चाहूँगा, कल के दिन नंबर्स तो ज़रूर है, हाँ अनटिल एंड अनलेस कंपनी में कोई इंटरनली गड़बड़ है, इशू है, फ्रॉड है, तो कहानी पूरी चेंज ही हो जाएगी, राइट। बट अगर हम लोग नॉर्मल इसकी अगर बात करें तो नंबर कैसे भी रहे, ये कंपनी बहुत बड़ी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए इसका ज़्यादा मतलब बोलते हैं ना, एक दो खराब नंबर से भी ज़्यादा कोई फ़र्क ऐसा नहीं पड़ेगा। सो मुथूट फाइनेंस के ऊपर भी कल हम लोगों को देखना है कि नंबर्स ऑब्वियसली अच्छे पेश करने चाहिए, बट देखना है कि कल कौन से टाइप के नंबर्स यहाँ पे आते हैं। देन अगर हम लोग बात करें एनडीटीवी, यस दोस्तों कल एनडीटीवी भी अपने नंबर पेश करने वाली है। सो एनडीटीवी से क्या लेना देना है? सो दोस्तों एनडीटीवी से लेना देना इसीलिए क्योंकि आप सब लोगों को पता है बीच में सेबी ने, राइट, इनके जो सुपीरियर जो लोग हैं उनके ऊपर ही फाइन लगाया था, राइट। अ, कुछ बहुत हम लोग को इश्यूज होते हुए यहाँ पे देखने को मिले थे। सो एनडीटीवी क्या हुई हमारे पास नहीं है, बट जब भी ऐसे कोई इश्यूज होते हैं तो उसके बाद जो नेक्स्ट नंबर्स रहते हैं ना वो कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, राइट। क्योंकि उसमें हम लोग को देखने को मिलेगा कि कंपनी के जो क्वार्टर वाइज परफॉर्मेंस रहेगा उसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है। तो इसीलिए एनडीटीवी के ऊपर भी आप लोगों ने फोकस रखना है। देखा जाए तो स्टॉक में कोई दम नहीं है, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आप देख सकते हो, कुछ है ही नहीं, राइट। बट स्टिल स्टडी करने के लिए आप लोगों ने फोकस जरूर रखना है। देन टाटा स्टील, ये भी कल अपने नंबर्स यहाँ पे दिखाने वाला है, तो टाटा स्टील के ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए, राइट। बहुत बड़े बड़े कंपनीज है, तो देख लेते हैं कल इनका नंबर यहाँ पे कैसे रहता है, क्योंकि टाटा ग्रुप के भी शेयर ऐसे रहते हैं, अच्छे नंबर्स आए तो बहुत ज़बरदस्त जंप के यहाँ पे चांसेस बढ़ जाते हैं। देन अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो रिलायंस इंडस्ट्री ऑलरेडी हो चुका है, सो दोस्तों उसके बाद आप लोगों का फोकस यहाँ पे रहना चाहिए जो आज के दिन के टॉप गेनर्स थे। यस दोस्तों, आप देख सकते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा क्या गजब की तेजी हम लोग को देखने को मिली है। टाटा मोटर्स भी दोस्तों जरूर रडार पे रहना चाहिए, क्योंकि टाटा मोटर्स के वॉल्यूम देख लेना, मतलब क्या वॉल्यूम से ten crore twenty one lakh twenty three thousand से भी ऊपर के वॉल्यूम्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। सो टाटा मोटर्स भी आप लोग देख सकते हैं। ये सारे स्टॉक्स आप लोगों को कल के दिन भी कंटिन्यू रडार पे यहाँ पे रखने। एंड बजाज फिनसर्व भी आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब दस हज़ार के लेवल को फाइनली इसने भी यहाँ पे टच कर लिया है। सो इन सारे स्टॉक्स के ऊपर भी आप लोगों ने क्या करना चाहिए, यहाँ पे फोकस बना के ज़रूर रखना चाहिए। देन अगर यहाँ पे मैं बात करूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इस कंपनी के ऊपर भी फोकस रखना है। एंड आईसीआईसीआई बैंक, इससे पहले भी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, आईसीआईसीआई बैंक ये भी हम लोग को अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए फिलहाल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। देन आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा कौन से स्टॉक की मैं अगर बात करूँ तो टी टी एम एल, यस दोस्तों टी टी एम एल की अगर मैं बात करूँ, सो जैसे मैंने आप लोगों को कल के दिन भी वीडियो में सिखाया था, वार्निंग मैंने आपको बताई थी कि कभी भी यहाँ पे गिरावट आ सकती है। वो तो इत्तेफाक है कि आज ही के दिन हम लोग को लोअर सर्किट देखने को मिला। सो अभी आप देख सकते हो जो अगेन सवाल यहाँ पे पूछ रहे हैं बहुत सारे लोग, जैसे मैंने कहा था ना कि कल मैं वीडियो बनाने के बावजूद भी बहुत सारे लोग ऐसे रहेंगे जो अपर सर्किट में स्टॉक में ऑर्डर लगा के बैठ जाते हैं, तो अभी उनको वो स्टॉक मिल गया, हायर लेवल पे ऑर्डर लग गई एंड अभी वो यहाँ पे अटक चुके हैं। अभी ये तो स्टॉक नीचे ही रहेगा, लोअर सर्किट पे हम लोग को देखने को मिल सकता है। अभी ये किस्मत की बात है, कब ये सर्किट खुलेगा, कोई एक्सेप्शनल न्यूज़ आती है तो बात ही अलग है। तो यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं जो बार बार आप लोग को सिखाता हूँ कि सी प्लस पी क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, राइट। क्योंकि मैं बार बार आपको ये भी बात बता चुका हूँ कि Stock Market में प्रॉफिट जो रहता है ना वो हमारे हाथ में ही नहीं। हम लोग एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि यस हमारा प्रॉफिट डबल होगा, ट्रिपल होगा, चा, चार गुना होगा, पाँच गुना होगा, बट एक्चुअल में हमारे हाथ में क्या होता है पता है, हमारे हाथ में लॉस होता है। यस, हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि हमारा लॉस कितना रहेगा। फॉर एग्जांपल आप किसी स्टॉक में सौ रुपया लगाते हो, आपको पता है कि आप लोग दस रुपया के नीचे लॉस बेयर ही नहीं कर पाओगे, सो आप लोग स्टॉप लॉस यहाँ पे रख सकते हो नाइन्टी का। मतलब बताने का मकसद क्या है कि मार्केट में लॉस हमारे हाथ में होता है, प्रॉफिट नहीं होता है। तो इस चीज़ों को कभी भूलना नहीं होता है। ऐसे स्टॉक हम लोगों को, ऐसी परिस्थितियाँ हम लोगों को याद दिलाती है कि आप लोगों के लिए कैपिटल सेव करना क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, राइट। तो ये सिर्फ एक लेसन था जो कि मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था। अभी ये तो डिपेंड करता है कि कब लक के हिसाब से स्टॉक वापस रिज्यूम हो जाएगा। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक थे वो मैंने आपको बता दिए जो कि कल के दिन के लिए आप लोगों ने स्टडी करने के लिए यूज़ करने हैं। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।